दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं अंडर ट्वेंटी थाउजेंड में पांच ऐसे आईफोन्स जो कि आप 2025 में खरीद सकते हो। और अगर आपका बजट एकदम कंप्लीटली यहाँ पे टाइट है, किसी भी तरह से आप बीस हजार से ऊपर नहीं जा सकते हो, तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बीस हजार से नीचे मैं आप लोगों को पांच iPhone रिकमेंड करने वाला हूं, जिनमें से यहाँ पे दो iPhone फाइव जी भी iPhone होगा, दो iPhone प्रो वाले आईफोन्स भी होगा, जिसमें आपको तीन कैमरा देखने को मिलेगा। तो अगर आपका भी बजट यहाँ पे बीस हजार है और आपको भी एक अच्छा सा iPhone लेना है तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो वीडियो को आप लोग अंत तक देखना। लास्ट में मैं कुछ वेबसाइट भी आप लोगों को रिकमेंड कर दूंगा, जो सारे वेबसाइट से आप लोग डेफिनेटली उतने ही प्राइस में सारे के सारे iPhone देख सकते हो। और इस पांच iPhone में कौन सा सबसे बेस्ट होगा वो भी मैं वीडियो के एंड में आप लोगों को बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस लिस्ट में जो हमारा सबसे पहला iPhone है वो है iPhone टेन एस मैक्स। ये वाला मैक्स है, दैट्स मीन ये प्रो मैक्स जिस तरह का आज के डेट में आपको देखने को मिलता है, उसी तरह से जब यहाँ पे iPhone टेन आर आया था उस समय iPhone टेन आर आया था, टेन एस आया था और टेन एस मैक्स आया था। 6.5 इंच के साथ प्रो वाले सारे ही फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलेगा। इसका भी जो कंप्लीट बॉडी है वो आपको यहाँ पे स्टेनलेस स्टील का देखने को मिलेगा, जिस तरह से हमें आज के डेट में प्रो आईफोन्स में देखने को मिलता है। तो 6.5 इंच कंप्लीट स्क्रीन के साथ ये वाला फोन आता है। 208 ग्राम का फोन है। थिकनेस की अगर हम लोग बात करें तो 7.7 mm का थिकनेस है। ये जो है वो 2018 में ये मॉडल आया था और आज के डेट में भी काफी ज्यादा ये गुड लुकिंग फोन है। एक टाइम पे मैंने भी इस फोन को काफी अच्छे से यूज किया था। इसका कैमरा रिजल्ट आपको बहुत ही जबरदस्त देखने को मिलेगा। इनफैक्ट बहुत सारे मामलों में ये iPhone 12 से भी आपको अच्छा वीडियोग्राफी दे सकता है। और अगर हम लोग अंडर 20,000 की बात करें तो सबसे ज्यादा जो बैटरी लाइफ आपको देखने को मिलेगा वो इसी फोन में देखने को मिलेगा। बाकी इसके बाद जितने भी मैं सारे आईफोन्स की बात करूंगा उसमें आपको तो 5G देखने को मिल जाएगा, लेकिन बैटरी लाइफ आपको इससे जबरदस्त देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये मैक्स साइज का फोन है। तो यहाँ पे नॉर्मल साइज से ये बड़ा भी है, साथ ही साथ इसमें जो बैटरी यूज किया गया है वो लगभग बत्तीस सौ एम एच का बैटरी यूज किया गया है, जिससे आज के डेट में भी आपको जबरदस्त यहाँ पे बैटरी लाइफ देखने को मिल जाएगा। अगर आप एक बार फुल चार्ज कर लोगे तो आपको आराम से यहाँ पे एक दिन देखना नहीं पड़ेगा। इस तरह का आपको इस फोन में बैटरी लाइफ आज के डेट में भी देखने को मिलेगा। नेक्स्ट iPhone की अगर हम लोग बात करें जो कि है iPhone 12 मिनी 5G। 12 तो यहाँ पे मैं नहीं कहूंगा क्योंकि 12 लगभग आज के डेट में बीस बाईस हजार में देखने को मिल जाता है, लेकिन अगर उसमें डिस्प्ले वगैरह चेंज होगा तो फिर अंडर 20,000 में भी iPhone 12 मिल सकता है। लेकिन अगर हम लोग 12 मिनी की बात करें तो 12 मिनी छोटा सा एक फोन है जिसमें आपको थोड़ा सा यहाँ पे बैटरी में कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। अदर केसेस में iPhone 12 मिनी जो है वो 12 के कंपैरिजन में किसी भी मामले में यहाँ पे कम नहीं है।
इसमें भी आपको जबरदस्त ओलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। कैमरा रिजल्ट बहुत ही बढ़िया देखने को मिलता है। डिजाइन भी बॉक्सी डिजाइन का ये पहला फोन था। तो ओवरऑल 2025 में अगर आपको छोटा फोन से कोई प्रॉब्लम नहीं है और अगर छोटा डिस्प्ले से भी आपका काम चल जाएगा तो इस वाले iPhone को ले सकते हो। और ये कंप्लीटली एक 5G phone है। अंडर 20,000 में ये एक जबरदस्त 5G phone है। 2025-26 में ये फोन आपका जबरदस्त चल जाएगा। बस आप ध्यान रखना इस फोन में थोड़ा सा आपको कम बैटरी लाइफ देखने को मिलेगा, बाकी इस फोन में कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाला। इस लिस्ट में हमारा जो नेक्स्ट फोन है वो है iPhone 11 प्रो। 11 प्रो भी आपको आज के डेट में अंडर 20,000 में देखने को मिल जाता है। 11 की अगर हम लोग बात करें तो 11 ऑलमोस्ट आपको आज के डेट में 15,000 में देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर आपको प्रो फोन्स लेना है तो डेफिनेटली 11 प्रो की तरफ आप लोग जा सकते हो। केवल एक प्रॉब्लम है इस फोन में कि ये फोन एक 4G phone है, बाकी इस फोन में आपको प्रो लेवल्स का सारे ही फीचर्स देखने को मिलेगा। इसका भी जो कंप्लीट फ्रेम है वो आपको स्टेनलेस स्टील का देखने को मिलेगा। 11 में हमें जो डिस्प्ले देखने को मिलता है वो एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलता है, लेकिन 11 प्रो में आपको ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा। कैमरा भी यहाँ पे पीछे आपको तीन तीन कैमरा देखने को मिलेगा, जिसमें से आप बहुत ही शानदार फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी कर सकते हो। तो अगर आपका 4G और 5G से उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो ये one of the best phone है अंडर 20,000 में, जिसको आप 2025 में डेफिनेटली परचेज कर सकते हो। इसका भी जो आपको बैटरी लाइफ देखने को मिलेगा वो अच्छा देखने को मिलेगा। iPhone 11 के कंपैरिजन में iPhone 11 प्रो में आपको ज़्यादा बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। हालांकि दोनों ही फोन में आपको जो बैटरी देखने को मिलता है वो सेम सेम देखने को मिलता है, लेकिन 11 प्रो का जो डिस्प्ले है वो ओलेड डिस्प्ले होने के कारण उसका जो बैटरी कंजम्पशन होता है वो बहुत कम होता है। तो 11 प्रो से आपका ज़्यादा बैटरी निकलेगा और प्रो सीरीज का फोन है तो इसलिए आपको प्रो वाला मजा भी आएगा। सो अगर आपका यहाँ पे बजट 20,000 से नीचे है तो 11 प्रो को भी आप लोग देख सकते हो। ये भी एक जबरदस्त फोन है जिसको 2025 में डेफिनेटली परचेज किया जा सकता है। आप लोग देख लेना, अच्छा कंडीशन में अगर आपको मिल जाए तो डेफिनेटली आप 11 प्रो को भी ले सकते हैं। अब जिन लोगों का बजट थोड़ा सा कम है, अंडर 20,000 में भी अगर किसी को 15,000 16,000 के आसपास iPhone लेना है तो वो सारे लोग देख सकते हैं iPhone 11। 11 को भी आप लोग देख सकते हो, ये भी एक 4G phone है 11 प्रो के साथ। इसका थोड़ा बहुत ही डिफरेंस है, जैसे ही इसका डिस्प्ले आपको एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलेगा। नॉर्मल जो इसका फ्रेम है वो आपको यहाँ पे एल्यूमिनियम का फ्रेम देखने को मिलेगा, पीछे दो कैमरा देखने को मिलेगा, इसीलिए इसका जो प्राइस है वो थोड़ा सा कम है। 15,000 16,000 में आज के डेट में 11 का आपको जबरदस्त कंडीशन वाला फोन देखने को मिलेगा, जिसमें आपको बैटरी हेल्थ भी ऑलमोस्ट 85 के आसपास देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपका बजट यहाँ पे 15-16 हजार बन रहा है तो डेफिनेटली iPhone 11 को 2025 में लिया जा सकता है। फिर से वही बात, ये भी एक कंप्लीटली 4G phone है, तो अगर आपका 4G से प्रॉब्लम होगा या तो आप 4G phone को ज़्यादा टाइम यूज नहीं कर पाओगे, उस केस में आप इसको कंप्लीटली नेग्लेक्ट कर देना। उस केस में आप iPhone 12 मिनी को ले सकते हो।
लेकिन अगर 4G phone से आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपके पास ऑलरेडी एक 5G phone है, चाहे वो iPhone हो चाहे वो एंड्रॉयड हो, तो उस केस में आप डेफिनेटली 11 से भी काम चला सकते हो, क्योंकि अल्टीमेटली आपको वाईफाई से इसको कनेक्ट करना है और बिंदास होकर इसको यूज करना है। बाकी इसका भी कैमरा रिजल्ट और परफॉर्मेंस आज के डेट में भी आपको जबरदस्त देखने को मिलता है। तो अगर आपका बजट यहाँ पे पंद्रह हजार के आसपास है तो डेफिनेटली 11 को भी आज के डेट में लिया जा सकता है। और अगर आपका बजट बहुत कम है, जैसे कि अगर आपका बारह तेरह हजार बजट बन रहा है, तो उस केस में आप iPhone टेन आर को ले सकते हो। लेकिन iPhone टेन आर के लिए आज के डेट में अगर आप बारह तेरह हजार से ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हो तो वो ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन अगर आपको कम बजट में यहाँ पे iPhone टेन आर मिल रहा है बारह हज़ार, दस हज़ार, ग्यारह हज़ार तक, तब आप उसको भी ले सकते हो, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपका बजट यहाँ पे अट्ठारह हज़ार, उन्नीस हज़ार के आसपास है, उस केस में आप iPhone टेन एस को ले सकते हो। iPhone टेन एस मैक्स और iPhone टेन एस में उतना ज़्यादा फर्क नहीं है। यहाँ पे केबल जो डिस्प्ले साइज है 6.5 इंच का है, लेकिन टेन एस में आपको 6.1 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलता है। बैटरी थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा मैक्स के कंपैरिजन में। अदर केसेस में इसमें भी आपको वो सारे ही फीचर्स देखने को मिल जाएगा जो कि टेन एस मैक्स में देखने को मिलता है। प्राइस डिफरेंस की अगर बात करें दोनों फोन में तो लगभग दो से ढाई हजार रुपए का डिफरेंस होता है। तो अगर आपको दो ढाई हजार रुपया सेव करके लगभग अट्ठारह हजार के आसपास iPhone टेन एस मिल जाता है तो आप उसको डेफिनेटली परचेज कर सकते हो, क्योंकि इसमें भी आपको ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, पीछे दो कैमरा देखने को मिलता है। ओवरऑल जो इसका लुक है वो एक प्रो लुक है, क्योंकि इसमें भी आपको स्टेनलेस स्टील का फ्रेम देखने को मिलता है, I P sixty eight rating का सपोर्ट है, इसमें भी आपको वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। केवल एक नेगेटिव पॉइंट है इस फोन में भी, इस फोन में भी आपको फोर जी देखने को मिलता है। तो अगर आपको फाइव जी फोन लेना है तो अंडर ट्वेंटी थाउजेंड में आप iPhone 12 मिनी को ले सकते हो। बहुत सारे जगह पे लगभग बाईस हजार, तेईस हजार में 12 भी मिल जाता है। तो अगर आपको 12 भी लेना है तो आप 12 भी ले सकते हो, लेकिन वो आज के डेट में बीस हजार से कम में नहीं मिलेगा। हो सकता है दो तीन महीने के बाद iPhone 12 भी आपको बीस हजार के आसपास देखने को मिल जाए, लेकिन अभी के डेट में अंडर ट्वेंटी थाउजेंड में आपको फाइव जी जो iPhone देखने को मिलता है वो केवल iPhone 12 मिनी देखने को मिलता है। अदर केसेस में अगर आपको प्रो वाले iPhone चाहिए तो आप iPhone 11 प्रो को भी देख सकते हो, जो कि अंडर ट्वेंटी थाउजेंड में एक जबरदस्त फोन है, लेकिन इसमें फोर जी आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे अगर मैं इस पांच फोन में से एक फोन मुझे पिक करना होगा तो मैं उस केस में iPhone 11 प्रो को पिक करूंगा। फोर जी और फाइव जी में मुझे उतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर मेरे पास ऑलरेडी एक फाइव जी एंड्रॉयड फ़ोन या तो iPhone है तो मैं उसको एज ए वाईफाई की तरह यूज करके उसको चला सकता हूँ और प्रो लेवल्स का सारे ही फीचर्स देखने को मिल जाएगा। तो 11 प्रो एक ज़्यादा यहाँ पे सेंसिबल डिसीजन बनाएगा। वहीं पे अगर आपको कंप्लीट 5G ही फोन चाहिए तो आप 12 मिनी को भी देख सकते हो, लेकिन उसमें थोड़ा सा आपको बैटरी बैकअप कम देखने को मिलेगा। बाकी मैं डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट से अनबॉक्सिंग करता रहता हूँ। ये सारे फोन का अनबॉक्सिंग वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, वो सारे वीडियो को आप लोग चेकआउट कर सकते हो। उसमें डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट मेंशन किया हुआ रहेगा, उस सारे वेबसाइट में जो वेबसाइट आपको पसंद आए उस वेबसाइट से आप लोग डेफिनेटली ऑर्डर कर सकते हो। तो ये था कंप्लीट वीडियो, आई होप आप लोगों को पसंद आया। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching.